Hello students, आप लोग जानते हैं कि हम लोग 11th class के अंदर mathematical tools पढ़ रहे हैं और differentiation हम अपना complete कर चुके हैं और integration की बात हम लोग कर रहे हैं कल मैंने आप लोगों को basic integration के बारे में student समझाया था यह हमारी integration की last class है इसके बाद में integration का काम हमारा खतम हो जाएगा और next condition हम mathematical tools के अंदर start करेंगे देखिए integration के अंदर कुछ बाते मैं आप लोगों को बता चुका हूँ बचो जैसे की integration का symbol क्या है कैसे हम लोग integration कर रहे हैं किसके respect में हम लोग कर रहे हैं main rule हमारे पास में क्या है और plus c हम कहां लगाते हैं आज हम दूसरी बात student करने वाले हैं वो क्या है जरा आप लोग समझेंगे मैं आपको बताता हूँ student जैसे की मैंने आपके सामने example number one लिखा बचो जैसे की हमने आपके सामने example number one लिखा और हमने लिखा integration x to the power 4 dx देखो गौर करने वाली बात student ये है कि ये जो integration हम कर रहे है क्या इसमें कोई limit आपको दिखाई दे रही है कि मैंने कोई particular limit का use किया हो ओ आप हो सकता है कि आप limit को भी ना जानते हो कि limit क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ यहाँ कोई number तो नहीं दिखाई दे रहा है आप लोगों को नहीं दिखाई दे रहा है जिस integration में कोई particular limit यानि कोई range नहीं होती है, कोई number नहीं होता है, उस integration को student हम indefinite integration बोलते हैं, indefinite integration को करने का जो तरीका है student वो बड़ा आसान है, कल मैं आपको इसके बारे में rules बता चुका हूँ, तरीका है, x to the power 4 का integration करेंगे, x to the power 5 upon 5 यहां limit नहीं है बचो, तो 7 में लग जाएगा plus c, student 7 में लग जाएगा plus c, मतलब आप आगे से ये बात धियान लगेगा कि plus c हम कहां लगाते हैं, देखो plus c क्यों आता है, कैसे आया, यह सारी बात में यहां नहीं करने वाला, क्योंकि ये बात तो mathematics में आप लगों को सिखाई जाएगी, हमें जो सिर्फ इतना धियान लगना है कि plus c कहां लगेगा और कहां नहीं लगेगा, यहां limit का use नहीं हो रहा है बचो, तो हम कहेंगे कि ये एक indefinite integration है, indefinite, कोई limit नहीं है, कोई definite part नहीं है, limit नहीं है, यहां कोई number नहीं दे रखे हैं, तो कोई limit नहीं है, तो indefin integration है, और indefinite integration करने का तरीका बहुत आसान है, student, बहुत ही जादा आसान है, हमें कुछ नहीं करना है, x to the power 4 है, power में हमने एक add किया, तो बन गया x to the power 5 divided by 5 plus c, यह हमारा integration हो जाएगा, student, ठीक है, ओके, अब जैसे कि मैंने next example आपके सामने लिखा बचो, next example है, integration x to the power 3 plus 2x square, plus 1 dx, यह हमारे सामने student लिखा हुआ है, integration की condition, अब कैसे हम लोग integration करने वाले हैं, integration x to the power 3 dx plus 2 x square dx plus 1 dx, बचों मैंने बताया था कि लिखने का तरीका क्या है, कल की class में, मैंने बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों को समझाया था, कि integration हम लोग लिखते कैसे हैं, जिल लोगो को समझ ना आया हो, वो previous lecture को ध्यान से देखें, बात बिल्कुल clearly आप लोगों को समझ में आ जाएगी, यह integration का symbol है, और dx का मतलब है कि हम x के respect में integration कर रहे हैं, अब जैसे ही हम लोग इसका integration करेंगे ना student, देखो क्या condition मनेगी, यह है x to the power 3, और integration है x के respect में, तो x की power 3 का integration हो उसके बाद देखो आप, प्लस 2, यह x की power 2 है, x की power 2 का integration, x की power 3 upon 3, प्लस, यह 1 है बचो, पता है ना integration का basic rule क्या है, integration का basic rule है कि power में एक add कर देना है, और add करके जो आया है, उसी से divide कर देना है, यहाँ x की power 2 है, हमने 2 में जैसे ही 1 को add किया, तो वो बन गया 3, 3 से divide कर नीचे है, तो यह आ जाएगा बचो, यहाँ है student 1, और 1 का integration करना है x के respect में, मैं कई बार आप लोगों को यार यह बात बता चुका हूँ, कि जब भी आप किसी constant का integration करेंगे, तो उसके साथ में वो ही term लग जाएगा, जिसके respect में आप कर रहे हो, for example, 1 का integration x के respect में कर रहे है तो x आ जाएगा, 1 का integration y के respect में करेंगे, तो y आएगा, 1 का integration z के respect में करेंगे, तो z आएगा, so 1 का integration x के respect में करना है, तो यहाँ आएगा x और साथ में आएगा plus c, जानते हो मैंने plus c क्यों लगाया है, क्यों लगाया है, क्योंकि यह जो integration मैंने आपके सामने लिखा हुआ है बचो ये एक indefinite integration है हमें कैसे पता चलागी एक indefinite integration है student हमें पता यहां से चला क्योंकि इसके अंदर limit नहीं है limit अब limit नहीं है तो indefinite है और indefinite में plus C आप लोगों को साथ में बचो लगाना है एक और example हम लोग देखते हैं देखो next example क्या है example number 3 example number 3 student क्या है integration under root x plus 1 upon under root x का whole square dx बचो ये हमारे पास में next example की situation है हमें इसका integration करना है जरा समझना है कि कैसे हम लोग इसका integration करेंगे देखो यार हमने अभी ऐसा हम तो क्योंकि बहुत basic integration की बात कर रहे हैं हम उसे integration की बात कर रहे हैं जो हम physics में use में लेकर आते हैं बहुत basic वाला integration है और ये integration का symbol है पता है आप लोगों को dx का मतलब है कि x के respect में integration कर रहे हैं किसका कर रहे हैं ये जो बीच में bracket लिखा हुआ है ना बच्छो इसका कर रहे हैं और bracket की power 2 है हमने ऐसा कोई rule अभी तक नहीं पढ़ा जहां bracket की power कुछ भी 2, 3, 4, 5 दे रखी हो जिसका integration हम लोग कर पाएं इसलिए मैं एक काम करने वाला हूं student यहां पर थोड़ा ध्यान से आप लोग देखिएगा कि पहले हम लोग इसका bracket solve कर लेते हैं जब ब्रैकेट हम लोग इसका solve करेंगे तो क्या बनेगा under root x का whole square x square plus 1 upon under root x का whole square 1 upon x plus 2 student इस condition को solve करके यह condition हमारे सामने आने वाली है कैसे आने वाली है एक बार बता देता हूं मैंने माना कि यह तो है a 1 upon under root x को बचो मैंने माना v और यह मेरे सामने बन रहा है a plus b का whole square और a plus b के whole square का formula आप जानते हैं बचो क्या formula होता है a square plus b square plus 2 into a into b मैंने वैसा ही किया under root x का square किया तो यह आया 1 upon under root x का square करेंगे तो यह आएगा और 2 into a into b करेंगे तो यह condition हमारे सामने बनने वाली है बचो इसके बात देखे हम क्या कर सकते हैं student हमीं काम करते हैं इस condition को इससे replace करा देते हैं मुझे उम्मीद है कि आप लोग समझ रहे होंगे यह integration का symbol है और dx का मतब है कि x के respect में integration कर रहे हैं किसका integration कर रहे हैं बचो हम इसका integration कर रहे हैं तो इसे replace कर देते हैं इस value से जैसे ही इसे replace करेंगे ना इस value से तो ये बन जाएगा x square dx हमने सब के साथ integration अलग-अलग ले लिया है student एक बार बही जब इसकी जंगा हम लोग ये रखेंगे ये वाली value यहाँ पर आएगी तो एक बार integration इसके साथ एक बार इसके साथ एक बार इसके साथ तो यहाँ है का plus 1 upon x dx plus 2 को बाहर रखेंगे और ये हो जाएगा 1 dx ये situation student हमारे सामने बन गई अब आप देखें ज़रा x square का integration करेंगे तो बनेगा x की power 3 upon 3 1 upon x का integration करेंगे log mod x मैंने कल बताया था आप लोगों को बुलना बिल्कुल नहीं है 1 upon x का integration log mod x इसका integration ये और देखो ये 2 है 1 का integration x के respect में करेंगे x अब मुझे सोच कर या देख कर मुझे ये बताओ ये integration है कौन सा definite या indefinite तो बड़े आराम से आप कोगी कि सर ये तो indefinite है क्यों है indefinite क्योंकि limit नहीं है इसके उपर तो हम लोग साथ में क्या लगा देंगे student हम साथ में लगा देंगे plus c तो बच्चों ये हमारा तरीका है ये हमारा तरीका है जिसका यूज करके हम लोग integration करेंगे ये integration का symbol है अगर limit नहीं है तो indefinite है और साथ में plus c लगेगा और अगर limit है तो definite है साथ में plus c नहीं लगेगा rule आप लोग जानते है student rule क्या है power में हम एक add कर देंगे और add करके जो आएगा उसी से हम लोग divide कर देंगे तो ये situation हमारे सामने बनने वाली है तीन example मैंने आप लोगों को बताएं ठीक है बच्चों आगे बढ़ते हैं देखो next condition क्या है अपने पास में मैं आप लोगों को बताता हूँ student जैसे कि आप लोग समझे ए example number 4 मैंने आपके सामने लिखा a से लेकर b और यहां मैंने लिखा x square dx तो एक दम से आप देखते ही कहोगे कि सर इसके अंदर तो limit है इसके अंदर limit है हमें दिख रही है इसके अंदर limit कौन सी limit है बच्चों इसके अंदर limit है a से लेकर b तक नीचे दे रखा है a ऊपर दे रखा है b और यह है x square dx यह integration का symbol है dx का मतलब है कि x के respect में हम integration कर रहे हैं किसका integration कर रहे हैं x square का integration कर रहे हैं तो क्या तरीका होगा बच्चों पहले तो मैं आपको यह बता दू कि जिसके अंदर limit होगी उसका नाम होगा définis integration और उसमें आपको plus c ययानि constant नहीं लगाना है जिसमें limit नहीं है उसका नाम है indefinis उसमें plus c लगाना है और जिसमें limit है उसमें आप लोगों को constant student नहीं लगाना है ध्यान रखेगा इस बात को जिसमें limit है उसमें constant नहीं लगाएंगे जिसमें limit नहीं है उसमें हम लोग constant लगाएंगे चलिए देखता हैं कि solve कैसे करेंगे हम लोग इसे बच्चो हम इसे solve कैसे करेंगे integration equal यह x to the power 2 लिख रहा है आप लोगो अगर हम x to the power 2 का बच्चो integration करेंगे तो x की power 2 है power में एक add करेंगे तो कितना आएगा 3 और 3 से हम लोग divide करतेंगे यह integration होगे simple वही तरीका हम लोगों ने लगाया जो हम लोग indefinite में लगा रहे थे limit है student हमारी a से लेकर b तक अब main काम है कि limit कैसे put करेंगे सबसे पहला काम था पहचान करना definite है या indefinite मेरे सामने बैठे हुए जितने भी student है 11th class वाले वो बहुत अच्छे तरीके से इस बात को समझ रहे होंगे कि जहाँ limit होगी definite और जहाँ limit नहीं होगी indefinite indefinite में आपको constant लगाना है और definite में आपको constant नहीं लगाना है अब कैसे हम लोग इसे solve करेंगे बच्चों ये हमें देखना है इसका integration ये हो गया 3 को हम बाहर ले लेते हैं 1 upon 3 x की जहाँ रखेंगे b b to the power 3 बीच में लगाएंगे minus x की जहाँ रखेंगे a ये हो जाएगा a to the power 3 so this is the value of integration student ये हमारा integration होगा 1 upon 3 b की cube minus a cube 1 upon 3 b to the power 3 minus a to the power 3 this is the value of integration इतनी value हमारे पास में निकल कर आएगी एक दो example हम लोग और देखते हैं इसके उपर देखो student जैसे की example number 5 आप लोग देखो x square plus x plus 1 dx 0 से लेकर 2 जैसे ही आप लोग इसे देखोगे तो आप मुझे बताओगे definite है या नहीं है एकदम से कोगे किसर definite है क्यों है definite क्योंकि limit है यहाँ पर limit दे रखी है 0 से लेकर 2 तक हमें इसकी value को find out करना है ठीक है यह definite है पहचान हम लोगों ने कर लिए अगर यहाँ limit ना होती तो indefinite होती integration करने के बाद में constant लगा देते हैं लेकिन यह definite है तो integration करने के बाद में हम limit को इसके अंदर put करेंगे अब कैसे answer निकालेंगे सबसे पहला काम बच्चों यह है कि आप लोग इसका basic तोर पर integration कर दो क्या integration होगा जड़ा देखते हैं देखो मैं सीधा कर दे रहा हूँ सीधा बिल्कूँ क्योंकि x के respect में करना है x की power 2 है integration होगा x की power 3 upon 3 x की power 1 है integration होगा x square upon 2 1 का integration x के respect में x limit है 0 से लेकर 2 यह limit होगी है student हमारे पास में हमने basic integration इसका कर दिया मुझे पूरी उम्मीद है कि यहां तक आपको समझ में बहुत अच्छे से आया होगा x की power 2 है power में add कर दिया उसी से divide कर दिया x की power 2 x की power 1 है 1 में एक add किया 2 2 से divide कर दिया 1 का integration x और limit है 0 से लेकर 2 तक अब हम इसके अंदर values को put करते है student देखो जब values put करेंगे so सबसे पहला काम हमारा क्या है मैं आपको बताता हूँ जहां जहां आपको x दिखाई दे रहा है वहां 2 put करिए तो यह हो जाएगा 2 to the power 3 upon 3 plus 2 to the power 2 upon 2 plus 2 student जहां जहां x था मैंने वहां वहां 2 put कर दिया है बीच में लगाएंगे minus अब हम एक काम करेंगे जहां जहां x है वहां वहां 0 रखेंगे so 0 की power 3 upon 3 plus 0 square upon 2 plus 0 ठीक है बहुत आसान है एक बार x की देंगा 2 फिर minus फिर x की देंगा lower limit एक बार x की देंगा upper limit बीच में minus फिर x की देंगा lower limit चलिए solve कर लेते हैं student हम इसे 2 to the power 3 8 upon 3 plus 2 to the power 2 4 4 by 2 2 plus 2 minus के 0 ये पूरा 0 हो जाएगा तो यहां से student हम solve करेंगे 8 upon 3 plus 4 so 8 plus 12 divided by 3 answer is 20 by 3 तो बच्चो ये जो question आपके सामने दिखा रखा है इसका complete integration हमारे पास में ये होगा और value put करने के बाद में answer आने वाला है 20 by 3 मतब मेरी आज की class सिर्फ इस बात के ओपर depend है बच्चो मैं आप लोगों को सिर्फ तीन बात है आज की class में सिखाने वाला हूँ पहली बात, पहली बात यह है कि पहचान करना definite कौन सा है, indefinite कौन सा है कहां limit put करनी है, कहां limit put नहीं करनी है कहां constant रखना है, कहां constant रहीं नहीं रखना है बचो मैंने आप से कहा कि integration क्या है integration है, एक छोटी value को बड़ी value में convert करना that is called integration यह हमारा integration है, two types का है, definite जहां हम limit का use करेंगे, that is called definite, number two, indefinite, जहां हम limit का use नहीं करेंगे, यह indefinite है, और इसमें integration करने के बाद में constant लग जाता है, जिसे हम लोग बोलते हैं, plus C, definite में वो constant नहीं लगता है, और यह हमारा limit को put करने का तरीका है, ठीक है, चलिए, आगे देखत हैं भी हम लोग, देखे student, condition क्या है, integration is equal to, y to the power 4, plus, y, by, limit है, 1 से लेकर 2 तक, यह बच्चो problem है मेरे पास में, कुछ इस तरीके से दे रखा है, मुझे इसका integration करना है, कैसे करेंगे, सबसे पहला का, integration is equal to, 1 से लेकर 2, limit दे रखिए न, तो यह definite है, इसमें हमें constant का use विल्कुल नहीं करना है, एक बार integration इसके साथ, y to the power 4, dy, plus, 1 से लेकर 2, y, dy, देखिए इसके बाद, integration is equal to, y to the power 4, y की power 4 का integration करेंगे, y to the power 5 upon 5, plus, y to the power 1 है, integration करेंगे, y square upon 2, और limit हुजाएगी, student हमारे पास में, 1 से लेकर 2, ठीके, बहुत आसान है, कुछ नहीं करना है, बहुत ही easy है, हमने एक बार integration इसके साथ लिया, एक बार integration इसके साथ लिया, जब इसके साथ integration लिया तो ये बना, जब इसके साथ integration लिया तो ये बना, अब हमें limit को put करना है, student, limit को कैसे put करेंगे, देखिए ध्यान से, integration is equal to एक बार हम y की जंगा 2 put करेंगे तो यह होगा 2 to the power 5 upon 5 plus 2 to the power 2 upon 2 बीच में लगाएंगे minus फिर हम y की जंगा रखेंगे 1 1 to the power 5 upon 5 plus 1 square upon 2 ओके student हम लोग इसे solve करेंगे problem solve हो जाएगी answer बन जाएगा आप लोगों काम यह है कि आप इसे पूरे को solve करेंगे और मुझे answer बताईगे comment box में कि क्या answer बच्चो आपका आने वाला है उमीद है कि इस example से आप समझ गए होंगे बहुत अच्छे तरीके से कि definite integration क्या होगा और indefinite integration हमारा क्या होने वाला है student आपको solve करके comment box में मुझे answer बताना है कि क्या हैगा चलिए student आगे देखते हैं देखे बच्चो एक छोटा सा question मेरे पास में लिखा हुआ है dx upon dy is equal to y square ठीके बच्चो ये मेरे पास में लिखा हुआ है समझेगा बात को बहुत ध्यान के साथ dx upon dy is equal to y square मुझे सिर्फ x की value निकाल गी what is the relation between x और y मुझे x में और y में relation बताना है क्या होगा देखो बच्चो मैंने क्या किया जरह समझेगा बिल्कुल ध्यान से मैंने एक काम किया dx upon dy is equal to y square हमने dy की multiply सिर्फ कर दी यह बन जाया कर dx is equal to y square dy यह dy को हम इधर ले गए और dy को इधर ले जाकर हमने दोनों तरफ का integration ले लिए student ले लिए integration यहाँ dx के सामने लिखा हुआ है one देखो जब हम one का integration यह one आपको दिख रहा है इस one का integration x के respect में करेंगे तो x आएगा बता रखा है मैंने आप लोगों को इधर देखो y की power कितनी है 2 y की power 2 का integration y के respect में करेंगे y to the power 3 upon 3 और साथ में आ जाएगा प्लस ही यह एक indefinite integration था और problem कुछ इस तरी किसे हमारे पास में solve होगी ठीक है एक और example देखते हैं बचो जैसे की हमारे पास बना dx upon dt is equal to t square plus t dx upon dt is equal to t square plus t ओके बचो मुझे बताना है कि x की value क्या होगी what is the value of x तो देखो करना क्या है इधर भी t square plus t और यह है dt समझ रहे हो बात को dt को इधर ले जाते हैं so dx is equal to t square plus t साथ में है dt अब देखो बच्चो हमने क्या किया बिल्कुल दिहान से हमने इधर का भी integration कर दिया और इधर का भी integration किया limit तो नहीं है न limit नहीं है बहुत सारे question हमारे सामने ऐसे भी आएंगे कि जिनके सामने limit होगी लेकिन यहां अभी कोई limit नहीं है यहां है 1 जब 1 का integration x के respect में करेंगे x यह है t square t square का integration करेंगे t to the power 3 upon 3 plus यह t to the power 1 है यह जायगा t square plus 2 और यहां है का plus c अब बहुत सारे बच्चों के mind में problem आ रही होगी question आ रहा होगा पीछे भी हमने किया और यहां भी मैं कर रहा हूँ कि जब सार यहां भी limit नहीं थी और यहां भी limit नहीं थी दोनों दरफ का हमने integration किया तो हमने x के साथ plus c यहनि constant क्यों नहीं लिया हमने इधर constant क्यों लिया है ठीक है बचो आपकी बात बिल्कुल सही है मैं इधर भी constant ले सकता हूँ इधर भी constant ले सकता हूँ जैसे कि मैं बताता हूँ आपको यहां से मैं solve करके सीधा बताता हूँ 1 का integration x के respect में करेंगे x constant आगया c1 for example मैंने constant लगा दिया c1 मैंने इसका integration किया t to the power 3 plus 3 मैंने constant लगा दिया c2 plus मैंने t का integration किया t to the power plus 2 और मैंने यह लगा दिया c3 यह भी constant यह भी constant यह भी constant तो मैंने इन तीनों को combine करके बचो अगर मैं c1 को उधर ले जाओं तो यह बन जाएगा c2 plus c3 minus के c1 आप यह समझें कि मैंने तीनों को combine करके एक ही constant लिख दिया है जिसका नाम है c और आप लोगों को भी वैसे ही करना है दोनों तरफ integration करें या एक तरफ ही आप कहीं सारे integration करें आप लोगों को एक काम करना है अलग अलग constant लिखने की कोई ज़रूत नहीं है एक constant आप लिख सकते हैं जिसे आप c नाम दे सकते हैं तो बच्चो कुछ इस तरीके से आप problem को solve करेंगे ठीक है चल आगे बढ़ते हैं देखे बच्चो condition क्या है हमारे बास बना dx upon dy is equal to x यह student ठीक है अब आप एक बात देखे यार कि हम करेंगे कैसे problem को कैसे solve करेंगे अगर मैं dy को इधर ले जाओ तो यह बनेगा dx is equal to x dy problem वाली बात है भाई कैसे x का integration y के respect में तो हम कर नहीं सकते हैं तो हमने एक काम किया बच्चो हम x को इसके upon में लेकर आ गए है x को यहाँ इसके upon में लेकर आ गए यह बना one upon x dx is equal to dy और यहाँ आकर हमने दोनों तरफ integration ले लिया ठीक है बच्चो देखो मैंने क्या कहा जिस तरफ x है जिस तरफ dx है dx की तरफ सारे x वाले टर्म रखो जिस तरफ y है, t है या कुछ और है यानि x की तरफ x वाले टर्म y की तरफ y वाले टर्म अगर y की जिएंगा कुछ और होता मालो time होता तो time वाले dt की तरफ x वाले dx की तरफ x वाले dx की तरफ y वाले dy की तरफ यानि जितने भी y के टर्म है वो dy की तरफ रखने है जितने भी x के टर्म है वो dx की तरफ रखने है ये बात आपको धियान रखनी है one upon x का integration करेंगे student यहाएका log mod x one का integration y के respect में करेंगे y और यहाँ यहाएका constant c तो बच्चो कुछ इस तरीके से हम लोग problem solve करेंगे उमीद करते हैं कि आप लोगों को बात समझ में आई होगी और मैं आपको practice के तौर पे दो question यहाँ पर दे रहा हूँ आप उन problems को solve करें और मेरे नीचे दी गए whatsapp number पर आप उन questions का solution हमारे पास में भेज सकते हैं यदि कोई problem आप लोगों को lecture के अंदर नजर आ रही है कल का lecture और आज का lecture दो lecture हमारे integration के उपर हुए है तो आप अपना suggestion या जो आपको problem है या जो आपको doubt है वो भी आप हमारे पास में भेज सकते हैं क्योंकि after 11 April, 11 April के बाद में आपको inactive कर दिया जाएगा तो बहुतर है कि 11 April से पहले आप अपने app को download करें Google Play Store से और अपना registration कराएं अपने particular batch के अंदर और आपकी पढ़ाई में कोई भी loss ना हो तो अपने lectures को आप continue रखें और अपना registration कराएं student मैं दो question आप लोगों को दे रहा हूँ उन questions को आप solve करने का परियास करिएगा और उनका answer हमारे पास में send करिएगा question number 1 है student x square plus x plus 1 dx limit है 1 से लेकर 5 second है बच्चो dx upon dy is equal to y square plus y upon x square ठीक है आपको इसकी value निकालनी है दो problem है बच्चो यह आपका homework है आपको solve करना है बाकी video की description में भी आपको एक link दी गई है जहाँ एक dpp है उसमें integration की सभी problems को डाला गया है उसे भी आप solve करिएगा student thank you